नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का PK advance psycho YouTube channel पर। जैसा कि आप पीछे बैनर देख रहे हैं, चर्चा करेंगे हम KVS के रिज़ल्ट के बारे में। KVS में जो पीआरटी का जो मुद्दा चल रहा है कि बीएड वाले उसमें मान्य होंगे, डीएलएड वाले उसमें मान्य होंगे या जेबीटी वाले उसमें मान्य होंगे, किस तरह से उसका जो सिस्टम है, क्या उसकी प्रक्रिया है वो चल रही है, क्या डिसीजन कोर्ट का रहा है। KVS की कट ऑफ अगर डीएलएड वालों को बाहर किया गया, सॉरी बीएड वालों को बाहर किया गया, तो KVS की जो कट ऑफ है वो क्या रह सकती है, क्या डाउन आएगी या ऊपर जाएगी, इसके बारे में भी अपन चर्चा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं पंकज शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने चैनल पर। जो पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं वो निश्चित रूप से इस चैनल से साइकोलॉजी को पढ़ने के लिए इस चैनल से जुड़ सकते हैं। देखिए, KVS का रिज़ल्ट करते करते आपको काफ़ी समय निकल चुका है और अभी तक जो पीआरटी का जो रिज़ल्ट है वो आपका नहीं आया है। इसके पीछे क्या कारण रहा है यह आपको पता है कि जो मुद्दा चल रहा है कि बीएड वाले जो पीआरटी की जो वैकेंसी है इससे बाहर किए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार। अब इसका क्या रिज़ल्ट हमारे सामने आया है, क्या नहीं आया है, इसके बारे में भी एक मेल प्राप्त हुआ है आरटीआई के द्वारा, जिसमें यह साफ साफ कहा गया है कि जिस समय आपको फॉर्म अप्लाई करवाए गए थे, अर्थात जो विज्ञप्ति आपके सामने आई थी उस विज्ञप्ति में लिखा हुआ था कि जो पीआरटी जो पोस्ट है उसके लिए डीएल वाले, डीएलएड जो वाले हैं, जेबीटी वाले हैं जो मान्य हैं, लेकिन जो बीएड वाले हैं इसका जो फैसला है वो सुप्रीम कोर्ट के आधार पर ही होगा। और वही बात हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज किया है कि एल वन के लिए या पीआरटी के लिए जो बीएड वाले जो विद्यार्थी हैं वो एलिजिबल नहीं हैं। इस आरटीआई का जो मेल आया है इसने काफ़ी सारी जो शंकाएं हैं विद्यार्थियों को दूर कर दी हैं, लेकिन कई विद्यार्थियों के लिए संकट का समय है कि उन्होंने इस एग्ज़ाम को दिया और काफ़ी अच्छा स्कोर, यहाँ तक कि 140, 140 के आसपास उन्होंने अंक प्राप्त किए, जिनका लग रहा था कि श्योर सिलेक्शन है। ऐसे विद्यार्थियों को थोड़ी सी निराशा ज़रूर होगी। कारण क्या है, उन्होंने मेहनत की और उसके आधार पर उनको अगर रिजल्ट उनके लिए नहीं होगा उनके पक्ष में तो समस्याएं रहेंगी। वो आगे देखा जाएगा क्या होना है, लेकिन अभी के लिए जो सूचना ये है, जिस तरह से जो मेल प्राप्त हुआ है कि जो नोटिफिकेशन था, जो विज्ञप्ति थी, उसमें पहले ही इंडिकेट इस चीज़ को कर दिया गया था कि यह डिसीजन सुप्रीम कोर्ट पर ही रहेगा और सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो आप सभी के सामने है।
अगर इस वैकेंसी में पीआरटी की पोस्ट पर मात्र डीएलएड वाले जेबीटी वालों को ही लिया जाता है और जो रिज़ल्ट जो बनाया जाएगा वो बीएड के बालकों को बाहर करके ही बनाया जाएगा, ऐसा निश्चित रूप से प्रक्रिया चल रही है। तो यह अगर प्रक्रिया हुई तो निश्चित रूप से कट ऑफ पर काफ़ी सारा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। जो हम उम्मीद कयास जो लगा रहे थे उससे नीचे ये कट ऑफ निश्चित रूप से आएगी, क्योंकि जो विद्यार्थी जो बीएड वाले थे उन्होंने काफ़ी अच्छी मेहनत करके अंक प्राप्त किए, लेकिन उनको बाहर कर दिए जाने के बाद ये जो कट ऑफ है इसमें निश्चित रूप से गिरावट आपको देखने को मिलेगी। क्या इसकी औसत कट ऑफ आपके सामने रह सकती है, इसकी भी अपन चर्चा कर लेते हैं। मित्रों, जहाँ 130, 135 का अपन कयास लगा रहे थे तो निश्चित रूप से यहाँ 120, 125 के आसपास जो विद्यार्थी हैं पीआरटी वाले, जिन्होंने डीएलएड जेबीटी का जो कोर्स किया है, वो अगर हैं अपने नंबर लेकर आ रहे हैं तो वो अपनी उम्मीद बरकरार रख सकते हैं, वो विद्यार्थी इस कैटेगरी के अंतर्गत आ सकते हैं। ये मैं जनरल की बता रहा हूँ, उसके आधार पर जो रिजर्व रिजर्वेशन का जो सिस्टम है, रिजर्वेशन की जो सिस्टम है उनके आधार पर आप एक बार डिवाइडेशन करिए। मोटा मोटा मैंने आइडिया आपको बताया 120, 125 के आसपास अगर बीएड वालों को बाहर रखा ही तो, अभी तक तो बाहर ही हैं, लेकिन आगे और कोई डिसीजन होता है, किसी प्रकार की जो बातें बालकों के द्वारा होती है, कोई आंदोलन होता है तो उसके बारे में क्या डिसीजन उनका रहेगा इसके बारे में नहीं कह सकते, लेकिन अभी तक का डिसीजन यही है। अब जो बीएड वाले विद्यार्थी हैं उनके लिए एक बड़ी समस्या आ गई कि सर इस वाली वैकेंसी जो पीआरटी वाला था इसको हम इसमें हमें बाहर कर दिया गया, लेकिन अब हम आगे हमारा भविष्य, हमारा फ्यूचर क्या रहेगा। तो मित्रों, मेरे हिसाब से यह है कि जिस भर्ती के लिए अगर हम योग्य नहीं है, एलिजिबल नहीं है, तो उस पर ज़्यादा हमें मेहनत भी नहीं करनी चाहिए। हम मेहनत कर रहे हैं और उसी चीज़ पर हम मेहनत करें जिस पर हमको लगता है कि 100% ये हमारा ही है। जैसे आप तैयारी करें, टीजीटी की तैयारी करें, पीजीटी की तैयारी करें, क्यों आप पीआरटी की तरफ ध्यान दे रहे हैं? ये स्वतः पहले से ही चला आ रहा है। पीआरटी का, पीआरटी की जो पोस्ट है वो केवल जो डीएलएड वाले जो विद्यार्थी हैं उन्हीं के लिए होनी है, फिर भी अपन इसमें प्रयास करते हैं क्योंकि वैकेंसी जो हम देखते हैं वो पीआरटी में ज़्यादा आती है बजाय टीजीटी पीजीटी। तो हम इस प्रयास को अब आगामी भर्ती के लिए इसके लिए छोड़ें और हम तैयार करें, हम टीजीटी और पीजीटी के लिए अपने सब्जेक्ट को मजबूत करें, अपने पेडागोजी वाले पार्ट को मजबूत, और अन्य जो क्षेत्र हैं उनमें भी हम जो अलग अलग स्टेट्स की जो वैकेंसी टीचिंग की निकलती है वहाँ पर भी हम ट्राई कर सकते हैं। ये तो अब निश्चित हो चुका है कि जहाँ पर भी एल वन की बात होगी, पीआरटी की बात होगी, वहाँ हर समय ये संकट आपके लिए रहेगा। तो हम पीआरटी के लिए बिल्कुल हम देखें ही नहीं, और जो हमारे जो मुख्य जिस चीज़ में हम योग्य हैं उसी पर हम अपना फोकस करें और आगे की तैयारी हम निश्चित से करते रहें। साथ ही साथ जो पीजीटी है, टीजीटी है, उसके लिए आपको पेडागोजी को पढ़ना पड़ेगा और पेडागोजी पढ़ने के लिए आप हमारे निश्चित रूप से इस चैनल से एक बार आप जुड़ें ताकि आप देखें कि किस तरह से इस चीज़ को पढ़ा जाता है, कहाँ कहाँ पर समस्याएं आती हैं, उन टॉपिक्स को आपको आसान रूप में यहाँ बिल्कुल निःशुल्क इस चैनल पर कराया जाएगा। आप सभी के लिए बहुत बहुत अग्रिम शुभकामनाएं। जो विद्यार्थी बाहर हुए हैं उनको थोड़ी सी निराशा है, लेकिन निराशा से उनको उभरना है और अपने जो निरत नियत जो पथ है उस पर चलना है। आपका पथ है केवल कर्म करना, और आप कर्म करें उस क्षेत्र में जहाँ पर आप योग्यता रखते हैं, तो उसी क्षेत्र पर आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। आप सभी के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। आप सभी ने इस क्लास को देखा, इस वीडियो को देखा। आप सभी से अनुरोध है कि आप इस चैनल पर विजिट ज़रूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.